ये क्वेश्चन भी काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि अगर हमारे साथ कुछ हो जाता है और 112 नंबर पे हम कॉल करें तो 112 नंबर पे कॉल करने के क्या क्या बेनिफिट है? क्योंकि पहले ये नंबर 100 नंबर हुआ करता था, अब ये जो है वो 112 नंबर में कन्वर्ट हो गया है, क्योंकि इंटरनेशनली कई कंट्रीज़ में 112 नंबर को यूज़ किया जाता है तो इंडिया में भी इसको अडॉप्ट कर लिया गया है। तो अगर आपके साथ कोई सिचुएशन हो जाती है तो क्या 112 नंबर पे कॉल करके कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है और क्या क्या बेनिफिट हैं जो आप 112 नंबर से ले सकते हो? क्योंकि 112 नंबर जब आप कॉल करते हो तो आप किसी भी स्टेट में हो तो उस स्टेट के लोकल control room के पास वो कॉल जाती है। तो सबसे पहला जो बेनिफिट होता है 112 नंबर पे कॉल करने का वो ये होता है कि आप जब भी आपके साथ कोई हादसा हो गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई क्राइम हो गया या आपने कोई क्राइम होते हुए देख लिया तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन 112 नंबर पे कॉल करके दे सकते हो। तो उसमें जो आपके लोकल पुलिस स्टेशन है वहाँ से पीसीआर वैन यानी कि जो police control room की गाड़ी होती है वो आएगी। ऑन the spot अगर किसी इंजर्ड को ज़रूरत है हॉस्पिटल तक लेके जाने की, एंबुलेंस अगर रिक्वायरमेंट है तो वो एंबुलेंस भी कॉल कर सकते हैं और वो एमएलसी करवाने के लिए इंजर्ड को हॉस्पिटल तक भी लेके जा सकते हैं। ऑन the spot जो बेनिफिट, जो बेसिकली बेसिक हेल्प होती है वो 112 नंबर से के जो पीसीआर के लोग आते हैं, जो पुलिस वाले आते हैं, उनकी तरफ से अवेलेबल होती है। दूसरा, वो आके ऑन the spot ये चेक करते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन मिली थी क्या वो इन्फॉर्मेशन सही थी, क्या उस इन्फॉर्मेशन में कुछ और हेल्प की रिक्वायरमेंट है या क्राइम टीम को बुलाने की ज़रूरत है, या लिखित रिपोर्ट जो है वो पुलिस स्टेशन भेज सकते हैं। अगर एफआईआर की रिक्वायरमेंट है तो वो उसकी भी डिटेल भेजेंगे कि हाँ इसमें एफआईआर होनी चाहिए। और अगर उनको लगता है कि ऑन the spot जो है मामला इतना बड़ा नहीं है तो ऑन the spot वो अपनी रिपोर्ट दे देंगे कि मामला या तो सॉर्ट आउट हो गया या इतना बड़ा नहीं है कि जो जिस तरह की इन्फॉर्मेशन मिली थी। लेकिन सबसे पहले पीसीआर जो है वो आएगी। दूसरा क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि आप एंबुलेंस कॉल नहीं कर पाते हो या फिर आपको लगता है कि मान लीजिए फायर ब्रिगेड की जो गाड़ी है उसकी रिक्वायरमेंट होती है, अगर आप डायरेक्टली कॉल करोगे तो हो सकता है कि वो आने में देर लगाएं। तो पुलिस वाले अगर मान लीजिए 112 पे आपने कॉल किया और जो पीसीआर वाले हैं अगर वो आ जाते हैं तो वो they can always directly call the fire brigade department also. तो वहाँ से गाड़ी अगर मंगवानी होती है तो वो पुलिस के control room के थ्रू ही आ सकती है। दूसरा क्या होता है कि अगर मान लीजिए आप किसी जगह ऐसी जगह खड़े हैं जहां आपको ये पता करना है कि आपके लोकल एसएचओ यानी लोकल पुलिस स्टेशन कहाँ पे है, उसका एड्रेस आपको पता करना है या फिर एसएचओ का मोबाइल नंबर पता करना है, क्योंकि हर एसएचओ और हर एसीपी डीसीपी को सरकारी तौर पे एक मोबाइल नंबर जो है वो सरकारी तौर पे अलॉट होता है, तो जिसको कोई भी पब्लिक ऑफिशियल या कोई भी पब्लिक आदमी उसमें कॉल कर सकता है और ये बात कर सकता है डायरेक्टली। तो आप 112 नंबर पे कॉल करके एक तो पुलिस स्टेशन का एड्रेस पूछ सकते हो, वो आपको बता देंगे। दूसरा, आप एसएचओ का मोबाइल नंबर जो सरकारी अलॉट हुआ है वो मोबाइल नंबर भी ले सकते हो। ड्यूटी ऑफिसर का जो लैंडलाइन नंबर होता है वो भी आप जो 112 नंबर से कॉल करके पता कर सकते हो। अगर मान लीजिए एसएचओ काम नहीं कर रहे हैं तो आप एसीपी का ऑफिस या डीसीपी ऑफिस या डीएसपी ऑफिस जैसे भी स्टेट है उसके हिसाब से वहाँ की डिटेल भी उनका एड्रेस के साथ में आप 112 नंबर पे कॉल करके पता कर सकते हो, क्योंकि उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है।
इसके अलावा एक अगर मान लीजिए किसी आदमी को अरेस्ट कर लिया और पुलिस वाले ये नहीं बताते हैं कि भाई वो कौन से पुलिस स्टेशन में उसको लेके गए हैं, तो आप ये पता करने के लिए भी 112 नंबर पे कॉल कर सकते हो कि कौन से पुलिस स्टेशन से उसको अरेस्ट किया गया है। तो जैसे ही नाम, फादर्स नेम बताएंगे, तो क्योंकि होता क्या है कि जब भी किसी को अरेस्ट किया जाता है ना, तो उसको 112 नंबर पे यानी police control room में उसकी इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि इस पुलिस स्टेशन के इस पुलिस ऑफिसर ने इस आदमी को अरेस्ट किया है, और जो एफआईआर की जो डिटेल होती है वो भी उसके अंदर मेंशन होती है। ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होता है और ये जो आपकी स्टेट लेवल है, स्टेट control room में भी अवेलेबल होता है। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ अवेलेबल रहती है। जो इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है 112 नंबर पे कॉल करने की, वो ये होती है कि आप जब 112 नंबर पे कॉल करते हो तो उसकी रिकॉर्डिंग होती है। तो आप जैसी कुछ बताएंगे कि हमारे साथ ये हादसा हो गया, मान लीजिए किसी ने कॉल किया और बोला कि भाई यहाँ पे मारपीट हो रही है, तो जो फाइट है या असॉल्ट है या किसी ने अटैक कर दिया या गोली चल गई, जो भी आप इन्फॉर्मेशन देंगे उसमें मेंशन कर दी जाएगी। तो आप आरटीआई लगा के उसकी ट्रांसक्रिप्ट भी निकलवा सकते हो और उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग की जो कॉपी है वो भी निकलवा सकते हो। अगर टाइमली अगर आपको ज़रूरत पड़ती है आने वाले टाइम में, तो police control room से वो इन्फॉर्मेशन निकाली जा सकती है, ताकि कल की डेट में ये भी प्रूव किया जा सके कि पहली इन्फॉर्मेशन किस चीज़ की थी। क्योंकि कई बार देखने में आया है कि ऑन the spot दो गाड़ियाँ टक्कर मार दे दे, मान लीजिए दो गाड़ियों का एक्सीडेंट हो गया और उसके बाद लोग उतरते हैं और एक दूसरे से झगड़ा करते हैं और उसमें से कोई भी फीमेल दूसरे आदमी के ऊपर थ्री फिफ्टी फोर के एलिगेशन लगा देती है। तो उससे पहले अगर सौ नंबर पे कॉल हो चुकी होती है तो वो सौ नंबर की कॉल पे क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है ये बहुत मैटर करता है। तो बहुत बार होता है क्या कि लड़ाई झगड़े की कॉल होती है और बाद में वो थ्री फिफ्टी फोर में या किसी और तरीके से एलिगेशन बढ़ा के उसके अंदर उसको इनकॉर्पोरेट कर दिया जाता है ताकि सामने वाली पार्टी पे जो प्रेशर है वो बनाया जा सके। तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए भी 112 नंबर का जो police control room की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो भी जो मतलब रिकॉर्डिंग जो होती है बेसिकली वो आपके काम आ सकती है। अब इसके अलावा 112 नंबर पे कॉल करने का एक जो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है वो ये होता है कि कई बार सिचुएशन ऐसी होती है कि आप कहीं ऐसी जगह पे खड़े हैं जहाँ एक से ज़्यादा पुलिस स्टेशन का एरिया लगता है, तो आप जब कॉल करेंगे तो आप 112 नंबर पे कॉल करके ये भी पूछ सकते हो कि आपका पुलिस स्टेशन कौन सा लग रहा है, आप कौन से एरिया में हो, तो आपका पुलिस स्टेशन का जो पुलिस स्टेशन है वो कौन सा है, ताकि आप जब कंप्लेंट देने जाओ तो आप उस कंसर्न्ड पुलिस स्टेशन में जाओ जिस पुलिस स्टेशन का ज्यूरिसडिक्शन है। Although every police officer has the power when the uh, this information of cognizable offence is received by that policeman, तो वो एस एच ओ के पास पावर होती है कि वो ज़ीरो एफ I R काट सके और दूसरे पुलिस स्टेशन को फॉरवर्ड करे। लेकिन प्रैक्टिकली ये थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि हर पुलिस वाला कोशिश करता है कि उसका जो कागजी कार्रवाई का जो काम है वो ना करना पड़े, इसलिए वो बोल देते हैं कि आप हमारे पुलिस स्टेशन आने के बजाय आप दूसरे पुलिस स्टेशन चले जाइए। तो ये इस इन्फॉर्मेशन के लिए भी आप 112 नंबर को यूज़ कर सकते हो।
इसके अलावा अगर मान लीजिए ऐसी कोई न्यूसेंस क्रिएट हो रही है कि या आपके घर के बाहर जो गाड़ी है किसी ने लगा दी और आपके आने जाने के लिए रास्ता किसी ने ब्लॉक कर दिया तो भी आप 112 नंबर पे कॉल कर सकते हो। और जब पीसीआर वाले आएंगे तो उनके पास इन्फॉर्मेशन होती है कि वो गाड़ी का नंबर देख के ये पता कर सकते हैं कि ये गाड़ी का ओनर कौन है, इसका मोबाइल नंबर क्या है, तो उसको कॉल करके बुलाया भी जा सकता है कि हटा दीजिए, और काफ़ी देर अगर लग जाती है तो उसको टो भी करवाया जा सकता है। तो बेसिकली आप पूरे इंडिया में किसी भी जगह हो, आप 112 नंबर पे कॉल करके इमरजेंसी सर्विसेज जो हैं वो पुलिस की और बाकी जो स्टेट की इमरजेंसी सर्विसेज हैं वो आप यूटिलाइज़ कर सकते हो। अब इससे रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और आपको पूछने के लिए करना क्या है, आपको सिर्फ हैशटैग यूज़ करना आस्क vikas nagwan, किसी भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप पुट कर सकते हो। और मैं कोशिश करूँगा कि भाई जो आपके क्वेश्चन है उसका आंसर या तो कमेंट सेक्शन में कर दूँ और या फिर आने वाले टाइम में जो दूसरे जो अपकमिंग वीडियोज़ होंगे उसमें मैं आपके क्वेश्चन को टेकअप करूँ।